जय हिंद, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Greatपाठशाला में। दोस्तों, India और canada के बिगड़ते रिश्तों के बीच में कनाडाई मिलिट्री के जो चीफ ऑफिसर्स हैं वो India आने के लिए बेताब हैं। उन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दिया है, वो इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे और वो India आ रहे हैं। इसके साथ ही Indian companies जो है वो canada को छोड़ रही हैं। देखिए, दुनिया को पता है कि जो India है, India ने कनाडाई लोगों का वीज़ा जो है निलंबित कर दिया है। अब canada के जस्टिन ट्रूडो ने ऐसे कल्पना नहीं की थी कि India वो ये स्टेप उठाएगा। canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने यूके, यूएस, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया सब में बात करके देख ली। उनका क्या रेस्पॉन्स दिया, यानी कि यूएस ने क्या कहा, यूके ने क्या कहा, ऑस्ट्रेलिया ने क्या कहा, न्यूजीलैंड ने क्या कहा, वो भी हम इस वीडियो में हम जान रहे होंगे। लेकिन अब क्या हुआ, जस्टिन ट्रूडो को यह महसूस हो गया और India ने यह बता दिया कि हम पुराना India नहीं है, नया India, नया भारत है और हम ऐसा कर रहे हैं, यानी कि देख लो हमने वीजा निलंबित कर दिया और आगे देखो क्या क्या स्टेप उठाते हैं। देखो आगे देखिए, आगे इन्होंने बोला है India ने कि आप अपने डिप्लोमेट्स को कम कीजिए, जो फालतू के राजनयिक यहाँ पर भारत में बिठा रखे हैं, जो कि हमारे अफेयर्स में इंटरफेरेंस कर रहे हैं, उनको कम कर दीजिए। यानी कि India अब इसको अलग थलग करने में लगा है और canada की हालत पाकिस्तान के जैसी हो गई। जिस तरीके से पाकिस्तान ने जम्मू और कश्मीर को लेकर अपना आप की छवि को खराब किया है, इसी तरीके से canada खालिस्तानी को लेकर अपनी छवि को खराब खराब करने में तुला है। हालांकि पाकिस्तान का मुद्दा अलग है, वो दुनिया में अलग थलग हो रखा है, लेकिन canada वैसा नहीं है, अभी थोड़ा भटका हुआ है। हो सकता है कि आगे चल के ये रिश्ते सही हों। canada और पाकिस्तान का मुद्दा अलग है, ठीक है। तो इन्होंने कह दिया भारत ने कि आप अपने डिप्लोमेट्स को कम कीजिए। इसके साथ ही जो महिंद्रा एंड महिंद्रा की कंपनी थी, उसने अपनी सहयोगी कंपनी से रिश्ता खत्म करने का फैसला कर लिया। जो रेशन एरोस्पेस कॉरपोरेशन थी, उसमें ग्यारह पॉइंट एक आठ प्रतिशत की हिस्सेदारी थी, ठीक है। उसने स्वेच्छा से समापन करने के लिए आवेदन दे दिया है, ठीक है। देखिए, अब जो दोनों के रिश्ते जो खटास हो रखी है दोनों के रिश्तों में, यानी कि canada और India के रिश्तों में, तो उस चीज से शेयर मार्केट पे भी असर पड़ रहा है। आपने देखा होगा कि दो तीन दिन से शेयर मार्केट गिर रहा है और कौन-कौन से शेयर्स गिर रहे, गिर रहे हैं वो हम देख लेते हैं। देखिए, इसमें आपका कोटक बैंक है, जोमेटो है, पेटीएम है और जो canada पेंशन फंड है उसके अन्य शेयर में गिरावट देखने को मिली है। canada पेंशन फंड में लगभग 21 बिलियन डॉलर इसके जो canada है उसके इसमें निवेश इन्वेस्टमेंट हो रखे हैं।
तो इसमें घाटा देखिए दोनों को ही है, ज़्यादातर कनाडा को। कनाडा ने सोचा था कि भाई India को हम ये करेंगे, इनका ट्रैवलिंग वीज़ा रद्द कर देंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे तो India को ज़्यादा नुकसान होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, ज़्यादा नुकसान कनाडा को झेलना पड़ेगा। ठीक है। अब देखिए जस्टिन ट्रूडो ने जब यूके, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड से बात करी, उसके बाद में उनका जवाब आया, वो भी हम देखेंगे कि क्या-क्या जवाब दिया। ठीक है। उसके बाद में जस्टिन ट्रूडो ने एक बार फिर कहा कि हम आरोपों को गंभीरता से लेने तथा हत्या की जांच करने में सहयोग करने को कहा है हमने भारत से। हमने ऐसा नहीं किया, ब्लेम नहीं किया है, क्योंकि इनको पता है कि हम अलग-थलग होने वाले हैं। आज के समय में हमें कोई ए, साथ नहीं देगा और यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड ये किस लिए साथ नहीं देंगे? क्योंकि उनको अपना व्यापार चलाना है। वो एक बिजनेसमैन कंट्री है और एक विकसित देश है। उनको रिप्लेसमेंट चाहिए चाइना का। अब जब चाइना का रिप्लेसमेंट चाहिए तो एक ही देश है जो कि रिप्लेसमेंट कर सकता है, रिप्लेस कर सकता है चाइना को, वो है India. और ऐसे में India की जो छवि है वो ग्लोबल लेवल पर बहुत उच्च, बहुत मायने रखने वाली है। ऐसे में कोई भी देश नहीं चाहेगा कि मैं India से रिश्ता खराब करूं। तो जस्टिन ट्रूडो को ये बात भांप गई और India ने इसके उपलक्ष्य में, इसके रेस्पॉन्स में भी जवाब दिया कि भाई कनाडा निज्जर पर सबूत साझा करे, यानी कि निज्जर पर एविडेंस दे, आरोप साबित ना करें, आरोप नहीं लगाएं, हम पर आरोप नहीं लगाएं, सबूत दे ताकि कुछ आगे हो सके। अब देखिए मैंने बात करी थी शुरुआत में ही कि इन विवादों के बीच में कनाडा की जो सेना है उसके चीफ ऑफिसर्स India आ रहे हैं, उन्होंने ऐसा क्या कहा है जो कि India आने के लिए बेताब है। देखिए जो कनाडा के सेना के सेना के चीफ ऑफिसर्स हैं वो दिल्ली के कार्यक्रम होगा एक दिल्ली में इंडो स्पेसिफिक कार्यक्रम, उसमें भाग लेने के लिए आएंगे। और उन्होंने कहा है लगभग इसमें 20 से 22 देश, यानी कि 22 देश के शीर्ष सैन्य नेता क्षेत्र में चीन की जो विस्तारवादी और आक्रामक नीति के बीच में भारत प्रशांत क्षेत्र में सहयोग और स्थिरता सुरक्षा को मजबूत करने के लिए एक साथ आएंगे। यानी कि इन सभी देशों की जो सेना है और उनके सैन्य नेता है, उनका एक मोटिव क्या है कि जो चीन की विस्तारवादी और आक्रामक नीति है, यानी कि चीन विस्तार कर रहा है, जो अपने अपने पड़ो अपने पड़ोसी में कभी किसी को छीन लेता है, कभी किसी को छीन लेता है और आक्रामक नीति को अपना रहा है। तो ऐसी नीति को भांपते हुए, ऐसी नीति को खत्म करने के लिए ये 22 देशों की मीटिंग दिल्ली में होने वाली है।
तो इसको देखकर भी जो यूके, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड वो भी India से रिश्ता ख़त्म नहीं करेंगे, India से रिश्ता ख़राब नहीं करेंगे। अब अब बात आती है कि उन्होंने क्या कहा, जो कि कनाडा की सेना के चीफ ऑफिसर ने कहा कि हमें इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, राजनयिक संबंधों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम India से हर तरीके से बातचीत कर रखना जारी रखेंगे। ठीक है, उसके बाद में मैंने वीडियो में बताया भी था कि यूएस ने क्या कहा था, यूके ने क्या कहा था, ऑस्ट्रेलिया ने क्या कहा था। सबका एक ही जवाब था, India के खिलाफ बोले नहीं थे। ट्रूडो को बोला कि आप जांच करवाइए, ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि आप जांच करवाइए, ये जांच का विषय है। न्यूजीलैंड ने कहा कि आप अभी कुछ मत कहिए, आप जांच करवाइए। यूएस ने भी वही जवाब दिया कि जांच हो, कनाडा जांच करे, और यूके ने भी वही, यू यूके ने तो स्पष्ट रूप से डिनाई कर दिया, स्पष्ट रूप से मना कर दिया। क्यों मना कर दिया? क्योंकि यूके की India के साथ में अभी ट्रेड को लेकर चर्चा होने वाली है। तो ऐसे में यूके अपने रिश्ते को खराब करना नहीं चाहेगा। तो आपकी क्या राय है इस वीडियो में कनाडा और India के संबंधों को लेकर? अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में लिखिए।